हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं जो MICT और पर्ल के बीच में ये SA T20 का मुकाबला खेला जाएगा। तो आज की पिच कैसा बिहेव करेगी केप टाउन पे ये मुकाबला है, और इस विकेट पे किस प्लेयर्स का अच्छा रिकॉर्ड है, किन प्लेयर्स का ख़राब रिकॉर्ड है, जब दोनों टीमों का मैच होता है तो कौन से खिलाड़ी का अच्छा रिकॉर्ड है, किसका ख़राब रिकॉर्ड है, और इस पिच को देखते हुए कौन से खिलाड़ी जिनका हाई सिलेक्शन ही क्यों ना हो आप छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, कौन से ऐसे खिलाड़ी जिनको आज कप्तान वाइस कप्तान बनाना है। तो ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जो आपको मदद करेगा आपकी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम बनाने में। तो बस आपको ये पूरा वीडियो देखना है। स्टार्ट करते हैं। ये जो मुकाबला है वो न्यूलैंड केप टाउन के ग्राउंड पे खेला जाएगा। कैसा रहता है ये विकेट ओवरऑल अगर आप देखोगे डोमेस्टिकली, यहाँ 46 मुकाबले खेले गए, 149 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। लास्ट सीजन यहाँ पे जो यही वाला टूर्नामेंट हुआ था, पाँच मैच में चार मैच चेजिंग करने वाली टीम जीती थी। 166 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 140 का सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, स्पिनर्स को 18, पेसर्स को 45। तो यहाँ से आपको लग रहा है slight advantage for batter and pacer, जो कि इसका हिस्टोरिक नेचर भी है। आ, ये रहे वो पांचों मैच जो हमने ला, अभी लास्ट मैच देखा जो समरी वाइज ये लास्ट सीजन जो खेला गया था। इस टूर्नामेंट में एक मुकाबला खेला गया है और उसमें 202 बने थे, सेकंड इनिंग में एक सौ अट्ठानवे, स्पिनर्स को एक, पेसर्स को छः, यानी वही चीज़ बैटर्स और पेसर्स के लिए थोड़ा सा स्लाइट एडवांटेज, यानी कि हर बार हाई स्कोरिंग मैच देखने मिलेगा। 150 से 160 के समथिंग आपको मैच, 150 से 180 के बीच में आपको मैचेस यहाँ पे देखने मिलते हैं मोस्टली। इसके अलावा दोनों ही टीमों के बीच में हेड टू हेड जो खेला गया है, दो बार खेला गया और दोनों बार MICT जीती है। No chances of rain, rain के चांसेस नहीं है। ये दोनों टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल है, आप देख सकते हो। पर्ल की टीम ने तीन में से तीन जीते हैं। कौन राइट हैंडर, कौन लेफ्ट हैंडर, कौन ऑफ ब्रेक बॉलर, कौन लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, कौन लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिनर है, कौन राइट आर्म फास्ट मीडियम है, कौन लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम है। ये चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो। आप देखो MICT की बात करते हैं तो इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है आरवी डूसन, रियान रिकल्टन काफ़ी अच्छा खेल रहे हैं। Dewald Brevis out of form, Sam Curran important है, ठीक ठाक परफॉर्मेंस रहा था लास्ट मैच में। लिविंगस्टन बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं। कैरन पोलार्ड जब कोई नहीं परफॉर्म करता है तो ये परफॉर्म करते हैं। जॉर्ज लिंडे ने एक मैच में दो विकेट, लास्ट मैच में जीरो विकेट। रबाडा ने अच्छा किया है। ब्योरन हेंड्रिक्स का डिसेंट परफॉर्मेंस, ओले स्टोन ने ठीक ठाक किया है, ठीक है। तो ये इनकी टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स थे और परफॉर्मेंस थे। पावर प्ले के गेंदबाज Rabada, Livingstone, Beuran Hendricks, death में इनके पास रबाडा, सैम करन और ये जो है ना पोलार्ड, ये लास्ट मैच में आ गए थे बट ये नहीं आते, इवन ये कभी कभी बॉलिंग भी नहीं डालेंगे। तो इनके जगह पे भले से आप ओली स्टोन को जोड़ सकते हो जो कि कभी कभार डेथ में दिख जाएंगे इन दोनों के अलावा, अदरवाइज इन दोनों के ज़्यादा चांसेस हैं। अब इनकी टीम से George Linde, Beuran Hendricks, Rabada, Sam Curran और ओली स्टोन, ये इनके पांच मेन गेंदबाज हैं जो ठीक ठाक ओवर डालने के चांसेस रखते हैं। बट अगर सिनेरियो बनता है सामने, जैसे कि मान लो लेफ्ट हैंडर टिके हुए हैं तो इनको ओवर नहीं मिलेगा, फिर लिविंगस्टन डालते डालते हुए दिखेंगे। पोलार्ड जब ये सब फ्लॉप होंगे ना, कोई अच्छा नहीं कर रहा होगा तो पोलार्ड खुद आते हैं और ये फिर गेंदबाजी करते हैं, अदरवाइज ये गेंदबाजी नहीं करते। तो ध्यान रखना है कब किसके ओवर्स मिलने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे।
अभी आप परफॉर्मेंस देखो और रूल्स देखो, अब हम स्टैट्स देखेंगे, उसके बाद आगे जब टीम सेलेक्ट करेंगे ना तो समझेंगे कौन से प्लेयर का सिलेक्शन कब ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। अभी आप बस देखते हुए चलो किसका स्टैट्स अच्छा है, जिसका स्टैट्स अच्छा है उसको येलो कलर से मेंशन कर दिया। मान लो जैसे डबल ब्रेविस का स्टैट्स देखना है आपको तो कैसे देखोगे? Right hand batsman, leg break bowler, छियालीस मैच की चौवालीस इनिंग में एक हज़ार साठ रन, छब्बीस का एवरेज, एक सौ इकतालीस की स्ट्राइक रेट, दो बार पचास, एक बार हंड्रेड, छियालीस मैच की अट्ठारह इनिंग में चौदह विकेट है। ये कुछ इन्होंने इस टूर्नामेंट से पहले क्रिकेट खेली थी, वो फर्स्ट क्लास में, वो इसका फॉर्म है, ठीक है। तो इस तरीके से आप हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो, आपको देखने मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, एक नज़र में समझ जाओगे किसका अच्छा स्टैट्स। और अभी हम जब टीम बनाएंगे तो समझेंगे कौन से प्लेयर का सिलेक्शन किस समय ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, बिल्कुल फ्री है और बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है। अब बात करेंगे पर्ल की टीम की, तो जो इनकी टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं वो है Jos Buttler, David Miller, Phehlukwayo, Tabraiz Shamsi, Ngidi और मकोय। लेकिन जेसन रॉय और विहान लुबा ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं, बट कभी-कभी ना इनकी इंपॉर्टेंस थोड़ी घट जाती है। जेसन रॉय का फॉर्म अच्छा नहीं है, बटलर का फॉर्म काफ़ी अच्छा है, विहान लुबे ने लास्ट मैच में अच्छी फॉर्म दिखाई, मिलर ने दो मैचेस में अच्छा किया हुआ है, ब्यूरन ने भी अच्छा किया हुआ है, फेलुकावियो ने अच्छा किया है, तबरेज़ शम्सी का डिसेंट परफॉर्मेंस, नगीडी ने काफ़ी अच्छा, मकोय ने काफ़ी अच्छा किया है। इनकी टीम के पावर प्ले के गेंदबाज बी फॉर्टन, नगीडी, मकोय, डेथ में इनके पास फेलुकावियो, नगीडी और मकोय रहते हैं, मोस्टली आपको ये देखने मिलेंगे। इनकी टीम से B Fortuin, Ngidi, Obed McCoy, Tabraiz Shamsi, Phehlukwayo, ये आपको ठीक ठाक ओवर डालते हुए दिखेंगे। और कभी कभार ज़रूरत पड़ जाती है, सामने लेफ्ट हैंडर है तो विहान लुबा, फैबियन अलन यदि बहुत ज़्यादा वर्स्ट सिनेरियो है तभी गेंदबाजी डालेंगे, अदरवाइज ये नहीं डालते हैं। इसके अलावा ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा। जो अच्छा स्टैट्स रखते हैं उनको येलो कलर से मेंशन कर दिया है। सेम वही जिस तरीके से अभी आपको MICT के प्लेयर्स का स्टैट्स दिखाया था ना, सेम उसी फॉर्मेट में हर एक प्लेयर का स्टैट्स लिखा है। अगर फेरिस्को एडम्स और इवान जॉन्स खेलते हैं तो इनका स्टैट्स अच्छा है। 89 मैच की 85 इनिंग में 84 विकेट्स हैं इवान जॉन्स का, ट्वेंटी फोर मैच की 18 इनिंग में 22 विकेट्स हैं। तो इस तरीके से आपको देखते हुए चलना है। यहाँ पे Ngidi, Shamsi, Fortuin, Obed McCoy, Josh Turner और यहाँ पे ड्यूट गेन, इनका रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, ठीक है। इसके अलावा आप हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे, जब दोनों टीमों का एक दूसरे के अगेंस्ट मैच होता है तो किसका कैसा परफॉर्मेंस है। डेवाल्ड ब्रेविस दो मैच की दो इनिंग में बहत्तर रन, बहत्तर का एवरेज, इनका रिकॉर्ड अच्छा है बट फॉर्म अच्छा नहीं है। आरवी डूसे ट्वेंटी नाइन का एवरेज है, बाकी सबका डिसेंट है। यहाँ पे बटलर का साठ का एवरेज है, डेविड मिलर का चौंतीस का एवरेज है। बॉलिंग से एक एक मैच खेलें, ज़्यादा नहीं खेलें तो रबाडा एक मैच में दो विकेट है, इस तरीके से देखना है। नगीडी एक मैच की एक इनिंग में दो विकेट है, तो बाकी उतना कुछ खास है नहीं जिससे आपको कुछ टीम में चेंजेस करने का वो मिले। MICT की तरफ से ये वेन्यू स्टेट से जब इस ग्राउंड पे मुकाबला होता है तो रियान रिकल्टन आठ में आठ इनिंग में दो सौ आठ रन, छब्बीस का एवरेज, रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा। आरवी डूसे का हेड टू हेड में भी रिकॉर्ड अच्छा था।
ब्रेविस का भी हेड टू हेड में रिकॉर्ड अच्छा था, वेन्यू पे अच्छा, चौंतीस का एवरेज है। रोलेप्सन ट्वेंटी नाइन फोर्टी सेवन का एवरेज है पॉटगीटर का। पीआर की तरफ से अगर हम बात करें यानी पर्ल की टीम से, तो डेविड मिलर जिनका हेड टू हेड में रिकॉर्ड अच्छा था, वेन्यू पे भी अच्छा है। विहान लुबे का वेन्यू पे दो इनिंग में बावन रन बनाए हैं। जॉस बटलर एक इनिंग में इक्यावन रन, हेड टू हेड में भी रिकॉर्ड अच्छा था। बॉलिंग से रशीद खान खेलेंगे नहीं, रबाडा सात मैच की सात इनिंग में सात विकेट, ऑल स्टोन तीन इनिंग में छः विकेट है। बाकी सबका डिसेंट सा रिकॉर्ड है। यहाँ पे देखो शमसी तीन इनिंग में तीन विकेट है, उतना कुछ खास नहीं है। कुछ एक प्लेयर बैटल देखते हैं। रिकल्टन को फॉर्टन ने सैंतीस गेंदों में दो बार आउट किया है, अड़तीस रन भी दिया है। यहाँ पर आओ तो लिविंगस्टन को शमसी ने आठ गेंदों में दो बार आउट किया और वैसे भी ये लेग स्पिन के सामने स्ट्रगल करते हैं। जॉर्ज लिंडे तबरेज़ शमसी के सामने दो बार आउट हुए हैं दस गेंदों में। यहाँ पर आओ तो बटलर रशीद खान खेलेंगे नहीं, रबाडा के सामने चालीस गेंदों में दो बार लेकिन साठ रन भी बनाए हैं। ऑल स्टोन के सामने बाईस गेंदों में दो बार लेकिन छत्तीस रन बनाए। डेविड मिलर रबाडा के सामने इक्कीस गेंदों में दो बार आउट हुए, रशीद खान तो खेलेंगे नहीं। डेन विलास खेल नहीं रहे, बाकी ये सब एक एक बार आउट हुए, उतना कुछ खास इससे दिखेगा नहीं। अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। कीपिंग सेक्शन से जॉस बटलर और रियान रिकल्टन ये दोनों ही मस्ट पिक रहेंगे। देखो ओपन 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 कर रहे हैं दोनों अपनी अपनी टीम के लिए, विकेट कीपिंग कर रहे हैं, फॉर्म में भी हैं, तो कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी बेस्ट मटेरियल है दोनों के दोनों, ठीक है। एस्टर काफ़ी नीचे आते हैं। बैटिंग सेक्शन से जॉस जेसन रॉय जो है ये थोड़ा सा हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं, फॉर्म अच्छा नहीं चल रहा है, लास्ट सीजन भी ऐसे ही चल रहा था, तो अभी के लिए मैंने छोड़ दिया। डेविड मिलर मस्ट पिक रहेंगे, चाहे पाँचवें नंबर पे बल्लेबाजी करने ही क्यों ना है, इनकी टीम के कुछ एक मिडल ओवर के बल्लेबाज उतने रिलायबल नहीं है, तो इनकी बल्लेबाजी किसी भी इनिंग में आ सकती है और मोस्ट ऑफ द टाइम ये परफॉर्म करके जाएंगे। कैरन पोलार्ड, देखो ये ऐसे खिलाड़ी है ना, मैं आपको शुरू से बोलता हूँ, जब इनकी टीम से कोई परफॉर्मेंस नहीं करता है ना, पहले ये मौका देते हैं, और अगर इनकी टीम खतरे में है तो ये आते हैं खतरे से बचाने के लिए, और मोस्ट ऑफ द टाइम बचा के भी जाते हैं। जैसे लास्ट मैच में विकेट नहीं मिल रहा था, ये आया विकेट मिला, तो वो वाली चीज़ें हैं, लेकिन हर बार ये अपने आप को मौका नहीं देते हैं, इसलिए थोड़ा सा एक रिस्क फैक्टर बढ़ जाता है कि अगर आप ले रहे हो और ये वेस्ट ना चले जाए। Are we do से मस्ट पिक रहेंगे, चाहे कोई भी इनिंग हो, विकेट सॉरी चाहे विकेट कैसा भी हो, ये एक साइड से एंकर करते हुए पारी पारी को बिल्ड करना जानते हैं, तो वो इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि इनिंग को बिल्ड करके खेल रहे हैं, तो एक क्वालिटी प्लेयर में ये चीज़ें होती हैं कि एक अच्छी नॉक खेल के चले जाए कभी भी। डेविड ब्रेविस का रिकॉर्ड तो अच्छा है हेड टू हेड वेन्यू, लेकिन फॉर्म अच्छा नहीं है। एम बी वी पाँचवें नंबर पे आते हैं, इनकी टीम यदि फर्स्ट बल्लेबाजी करे तो आप लेके जा सकते हो, चेजिंग में छोड़ने का रिस्क ले सकते हो, हो सकता है ज़्यादा मौका ना मिले, लेकिन फर्स्ट बल्लेबाजी में लेके जा सकते हो क्योंकि फॉर्म अच्छा है। ऑलराउंडर सेक्शन से लिविंगस्टन मस्ट पिक, फॉर्म भले ही अच्छा ना है लेकिन इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करते हैं। देखो लेग स्पिन के सामने बल्लेबाजी में स्ट्रगल करते हैं ये, वो पक्का है, लेकिन क्या है ना कि अब डुअल रोल रहता है तो ऐसे प्लेयर्स को आप छोड़ नहीं सकते हो। फेलुकावियो मस्ट पिक, डेथ में गेंदबाजी करने आते हैं, स्लोअर वंस का अच्छा खासा प्रयोग करते हैं और ये उसी पे रिलाई करते हैं जनरली, उतनी पेस है नहीं इनके पास, बल्लेबाजी आती है तो बल्लेबाजी में भी अच्छे हिट्स लगा लेते हैं। सैम करन टू डाउन बल्लेबाजी प्लस डेथ में गेंदबाजी इंपॉर्टेंट, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बेहतरीन मटेरियल।
फेबियन अलन बल्लेबाजी भी नीचे, गेंदबाजी का कोई अता पता नहीं, एक average pick. Wiaan Lubbe one down बल्लेबाजी, गेंदबाजी यदि सामने लेफ्ट हैंडर है तो कुछ ओवर गेंदबाजी कर सकते हैं, अदरवाइज ये भी एक डिसेंट पिक है, ना ज़्यादा अच्छे ना ज़्यादा ख़राब, क्योंकि बल्लेबाजी से नहीं उतने कंसिस्टेंट रहते नहीं है। वैसे टेक्निक वाइज देखोगे ना तो इनका टेक्निक काफ़ी अच्छा है, बट ये स्ट्राइक रेट के चक्कर में मुझे लगता है थोड़ा बहुत ये अटैकिंग नेचर ऑफ क्रिकेट अपनाते हैं और वहाँ पे विकेट फेंक देते हैं। जॉर्ज लिंडे मस्ट पिक रहेंगे, देखो सामने उतने ज़्यादा लेफ्ट हैंडर है नहीं, तो मैं इनसे उम्मीद कर रहा हूँ कि तीन से चार ओवर कर जाए और रन्स बनाने का मौका मिले तो रन्स भी बना सकते हैं। काफ़ी टैलेंटेड ऑलराउंडर है, इवन ये साउथ अफ्रीका की टीम में भी सेलेक्ट हुए हैं, लेकिन उतना ज़्यादा मौका नहीं मिला। फिर नीचे कोई और खेल नहीं रहा है। जॉर्ज लिंडे की जगह पे आप विहान लुबे को लेके जा सकते हो, बट मैंने जॉर्ज लिंडे को लिया है। उसके बाद Kagiso Rabada must pick, Ngidi must pick, ये दोनों के दोनों चाहे कोई भी नहीं हो विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है। नगीडी थोड़ा रन्स लुटाते हैं लेकिन विकेट लेके जाते हैं। ओबेद मकोय फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी है तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, डेथ में आते हैं। सेकंड इनिंग में गेंदबाजी है तो इनको छोड़ के आप तबरेज़ शामसी को लेकर जा सकते हो, क्योंकि सेकंड इनिंग में हो सकता है तबरेज़ शामसी अच्छा कर जाए। ब्योरान हेंड्रिक्स मिडल ओवर्स में आ रहे हैं, स्लोअर वंस का कटर्स का अच्छा प्रयोग करते हैं, लेकिन मिडल ओवर्स में उतने ज़्यादा इफेक्टिव नहीं दिखते हैं, इसलिए मैंने छोड़ दिया है। डेथ में आते तो वो फिर भी इंपॉर्टेंट रहते। तबरेज़ शामसी का बता ही दिया, सेकंड इनिंग में स्पेशली ट्राई कर सकते हो। वैसे तो ये किसी भी इनिंग में विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज हैं, लेकिन फर्स्ट इनिंग में थोड़े ज़्यादा, सेकंड इनिंग में थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ऑल स्टोन ओवर कट सकते हैं इनके, लेकिन कभी कभी ये डेथ में आ जाते हैं, तो फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में कभी रिस्क ले सकते हो। इवन इनको सेकंड इनिंग की भी गेंदबाजी में ले सकते हो, क्योंकि ना बल्ले से रन्स बना लेते हैं, लेकिन वही चीज़ है मौका मिले ना मिले, इसलिए थोड़ा रिस्क फैक्टर बढ़ जाता है। फोर्टन एक डिसेंट ऑप्शन है, लास्ट सीजन काफ़ी अच्छा था, पावर प्ले में गेंदबाजी डालते हैं। अगर स्पिन के लिए अच्छा विकेट रहता तो आप इनको ज़रूर कंसीडर कर सकते थे, बट नीचे और कोई उतना अच्छा खासा ऑप्शन है नहीं। जो टीम हो रही है वो कुछ इस प्रकार से है, जहां पे कप्तानी मैंने रिकल्टन, वाइस कप्तानी मैंने बटलर को दिया। आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो, क्योंकि रिकल्टन का ना फॉर्म काफ़ी अच्छा दिख रहा है, अच्छी टच में दिख रहे हैं, इससे पहले डोमेस्टिक में भी अच्छा करके आए थे, तो विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं, तो सेफ रहेंगे दोनों के दोनों। इसके अलावा Sam Curran other good option है for captaincy and vice captaincy in small league, क्योंकि टू डाउन तक बल्लेबाजी है, फर्स्ट इनिंग में डेथ में गेंदबाजी है, तो ये भी एक बेटर ऑप्शन है। तो इन तीनों में से आप अपना कैप्टन वाइस कैप्टन चुन सकते हो इस मैच के लिए, best captaincy vice captaincy material for small league. और इस टीम में कैसे चेंजेस करना है, कब किस प्लेयर को निकाल के किसको लेना है, सारी चीज़ें मैं वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ। बस आपको आफ्टर टॉस की जो अपडेट्स होती हैं उनका पता होना चाहिए, और वो हम टेलीग्राम पे देते हैं बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है। जब वहाँ आप जुड़ जाओगे ना तो आपको आ, सारी अपडेट मिल जाएगी आफ्टर टॉस की, एंड वीडियो में जो पॉइंट समझाएगा जब दोनों को मिक्स करोगे तो समझ पाओगे कब किस प्लेयर को आपको लेने का आ, अच्छा चॉइस है और कब किस प्लेयर को ड्रॉप करने का अच्छा चांस है, क्योंकि अकॉर्डिंगली आपको समझ में आएगा हाँ ये प्लेयर अच्छा हो सकता है। तो फिर इस तरीके से आप खुद से अपनी स्मॉल लीग की टीम बना सकते हो। और इसीलिए मैं बोलता हूँ कि टेलीग्राम से जुड़ जाओ, क्योंकि वहाँ पे सारी टॉस अपडेट दी जाती है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ जुड़ जाओ। अब देखो ये तो स्मॉल लीग की हो गई टीम, तीन चार मेंबर वाली। ग्रैंड लीग के लिए कुछ अलग हट के करना पड़ेगा, उसमें लक बहुत ज़्यादा बड़ा फैक्टर है। अगर आपका सत्तर से अस्सी परसेंट लक सही है ना, आपने दस से बारह परसेंट भी स्किल यूज़ की है तो हो सकता है आपका रैंक अच्छा आ जाए। अब वो ट्रंप पिक्स है कुछ, Jason Roy, Beuran Linde, Wiaan Lubbe, Fortuin, Beuran Hendricks, इनको एज प्लेयर रोटेट करो। ये जो ऑप्शंस बताया कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के, इसमें डुसेन, लिविंगस्टन, फेलुकावे और मिलर, इनको as captain vice captaincy rotate करो। तो आप जब रोटेशन करोगे तो ऐसे बहुत सारे कॉम्बिनेशन बना पाओगे। ये जस्ट आपको दिखाने के लिए, समझाने के लिए। ये रैंक वन नहीं लेके आएगा, नहीं तो मैं खुद लगा लेता। जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जस्ट आपको समझाने के लिए सैम करन कैप्टन, और इसमें मैंने रिकल्टन को ड्रॉप कर दिया है, वीसी फेलुकाव्य को किया है, बाकी देखो यहाँ पे बी फॉर्टन को लिया है, ब्योरन हेंड्रिक्स, ट्रंप पिक्स को लिए है। तो ध्यान रखना है आपको, इस तरीके से आपको चेंजेस करके टीम बनानी है। ये ग्रैंड लीग की टीम थी, आ, मतलब जस्ट समझाने के लिए। ये मेन टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा आपको मैं टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर दूंगा बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, फटाफट जाओ, जुड़ जाओ। और इस वीडियो से कुछ सीखा है तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।